माँ का नाम सुनते ही हमारी आखों के आगे जुरियों भरा चहरा नजर आ जाएगा जिसे देखकर ऐसा लगता है कि जणदगी के तमाम गमों ने मिलकर उसे लूटा है वो अपनी प्लान जिशन के नाम वक्फ कर देती है बाप भी अपनी तमाम अमर उनके नाम पर जीता है और उन्हें बड़ता देखकर उसे हमत मिलती है कि मेरे बुढ़ापे का सहारा एक द satisfaction म ऐसे ही एक वाकिया में नामालूम वालदें ने अपने नोमोलूद को बाउली में फिंक कर राहे फरार एक्तियार कर ली ये वाकिया नर्सापूर में पेश आया जहां अवाम ने बाउली से बच्चे की रोने की आवास सुनी और पुलिस को फौरण इसकी एतला दी जिसके बाद बच्चे को सही सलामत बाउली से बाहर निकाला गया और खरीबी दवाखने मुन्तखिल किया गया डाक्टरों ने बच्चे की हालत को मुस्तहकम बताया है और एक केस दजरेजिस्टर करते हुए उसके माबाब की तलाश शुरू कर दी है जिन्होंने अपने बच्चे को कुवे में भैंक दिया था दोस्तो अब आप रहे हर वक्त या क्योंकि हम आपके लिए लाते हैं ताजा तरिन खबरों का अमबार चाहे घर हो बस हो या रेल हम करेंगे आपको अपडेट एवरिवेर तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सबस्क्राइब करना ना भूले 7H News आपकी आवाज